हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल asia training में। आज क्लास फोर है तो आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि टेलीस्कोप boom किसे कहते हैं, basic boom यानी कि स्टैंडर्ड boom किसे कहते हैं और साथ ही में ये भी जानेंगे कि मेन hoist drum किसे कहते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, crane का यह boom हाइड्रोलिक प्रेशर के ऊपर इन या आउट होता है। इसे लंबा या छोटा किया जा सकता है, जिसे हम टेलीस्कोप boom कहते हैं। एक उदाहरण के तौर पे समझिए दोस्तों कि टेलीस्कोप boom किसे कहते हैं। टेलीस्कोप boom वो होता है जो कि है ना basic boom के ऊपर होता है। basic boom से जो निकलता है उसे हम टेलीस्कोप boom कहते हैं, जो हाइड्रोलिक के प्रेशर से निकलता है। आपने देखा चित्र में भी कि टेलीस्कोप boom किसे कहते हैं। अब चलिए हम जानते हैं कि basic boom यानी कि स्टैंडर्ड boom किसे कहते हैं। crane का यह boom फिक्स boom है, जो crane का मेन boom है। मतलब कि ये जो boom है basic boom, ये फिक्स होता है, ये हाइड्रोलिक के प्रेशर पे नहीं अप डाउन करता है, ये जो है अपना फिक्स होता है और इसी के अंदर से जो है टेलीस्कोप boom इसी के अंदर से निकलता है। ठीक है दोस्तों, जिसे हाइड्रोलिक के प्रेशर के ऊपर बड़ा या छोटा नहीं किया जा सकता है। ये जो boom होती है basic boom, इसको हाइड्रोलिक के प्रेशर से बड़ा या छोटा नहीं किया जा सकता। कैसे कर सकते हैं? ये फिक्स है तो फिक्स boom को नहीं कर सकते ना, क्योंकि इसके अंदर ही टेलीस्कोप boom होती है। इसे crane का स्टैंडर्ड boom भी कहते हैं। crane का टेलीस्कोप boom basic boom से ही निकलता है और इससे इन या आउट होकर बड़ा या छोटा होता है। इसका कहने का मतलब है दोस्तों कि ये जो basic boom है ये स्टैंडर्ड boom है, इसको हाइड्रोलिक के प्रेशर से बड़ा या छोटा नहीं कर सकते, जैसा कि आप चित्र में देख रहे हैं। और हमारा जो टेलीस्कोप boom होता है इसी basic boom के अंदर से निकलता है। सो आशा करते हैं दोस्तों कि ये दो क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा। अब चलिए हम जानते हैं कि मेन hoist drum किसे कहते हैं। ये जो मेन hoist drum होता है दोस्तों, इसे हम विंच भी कहते हैं। और इस ड्रम को जो गोल घुमाता है, गोल गोल घुमाता है, उसे winch motor भी कहते हैं या साथ में उसको हम टाइम टेबल भी कहते हैं। मेन hoist drum में हुक ब्लॉक को ऊपर या नीचे करने वाला वायर रोप लपेटा या खोला जाता है। जो मेन hoist drum होता है, ठीक है, उसी में जो वायर रोप है लपेटा हुआ होता है, उसी से अरिया या हाबिस होता है। अगर हम बोलें हुक ब्लॉक को नीचे करिए, अरिया करिए, तो अरिया नीचे होगा, हुक ब्लॉक डाउन तो डाउन होगा, हुक ब्लॉक अप तो अप होगा, समझे ना। सो दोस्तों आशा करते हैं कि आपको समझ में आया होगा कि मेन hoist drum किसे कहते हैं। मेन hoist drum फिर से मैं एक बार दोहरा देना चाहता हूं कि टेलीस्कोप boom वो होता है दोस्तों जो आपका हाइड्रोलिक के प्रेशर से या इन या आउट होता है। ठीक है दोस्तों, basic boom, basic boom वो होता है जो crane में फिक्स होता है दोस्तों, और basic boom हाइड्रोलिक के प्रेशर से इन आउट नहीं हो सकता, क्योंकि जो टेलीस्कोप boom होता है वो basic boom से ही निकलता है, जैसा कि आप चित्र में देख रहे हैं। और मेन hoist drum जिसे विंच भी कहते हैं, और इसको जो गोल गोल घुमाता है उसे winch motor कहते हैं या फिर उसे टाइम टेबल भी कहते हैं। और उसी में लपेटा हुआ हमारा वायर रोप होता है, जिससे कि हम अरिया या हाविस करते हैं, जिसमें और एक साथ में वायर रोप में आपका हुक ब्लॉक लगा हुआ होता है, देख रहे होंगे आप इमेज में कि इसी को अरिया हाविस करते हैं। तो विंच ही घूमता है तो हमारा जो है हुक ब्लॉक अरिया होता है, विंच ही लपेटता है तो हमारा boom हुक ब्लॉक जो है हाविस होता है। मान लीजिए कि आपने बचपन में पतंग बहुत उड़ाया होगा तो पतंग में एक लटाई देखे होंगे, तो उसको लपेटेंगे हम तो गुड्डी टानी चली आएगी, अगर उसको ढील देंगे हम तो गुड्डी ऊपर भागती चली जाएगी। उसी तरह विंच होता है। सो आशा करते हैं दोस्तों कि ये क्लास आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक करें। ये चैनल आपका है, आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि हर क्लास आप तक पहुंचे सबसे पहले। सो धन्यवाद।